हेलो गाईज, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल, आज मैं आपके साथ बहतरीन रेमटी शेयर करने लगयू हमारी स्किन के लिए, सौरी इतने दिन मैं आपके लिए वीडियो नहीं बना सकी क्योंकि मौसम चेंज हुआ है तो मेरी तब्य थोड़ी सही नहीं थी उसके गोल्डन फल में एक चीज हम मिक्स करेंगे, मिक्स करने के बाद हमारी स्किन इतनी जादा ग्लो करेगी, इतनी जादा शाइनिंग करेगी और बहुत जल्दी हमारा रंग फियर हो जाएगा, बहुत जबर्दस रेमटी है, मैं खुद भी परसनली तोर पे भी यूज करती मैं खुद भी यूज करती हूँ, इसलिए मैं आपको रेकमेंट कर रही हूँ गाइज, हम ये गोल्डन पले क्रीम लेंगे, इसके पर हम इसे ओपिन कर लेंगे, और ये अब देख रहे हैं, ये बिल्कुल फ्रेश है, बिल्कुल मैंने यूज नहीं की, आमने क्या करना है, सिंपल तरीके से इसे निकाल के बावल में डाल देना है, उसके बाद क्या चीज इसमें एड करनी है, वो मैं आपको बताऊंगी, पहले मैं इसको निकाल लूँगी, ये देखे गाइज, मैंने इसे निकाल लिया है, अब हमने सबसे पहले क्या करना है, इसमें ये जो, ये स कि आना है उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगी कि हमने क्या करना है नेक्स स्टेप यह हमने अच्छे से मिक्स करना है फिंगर की मदद से करना है यह ब्रश से नहीं होगा क्योंकि इसमें फिर वो रह जाएंगे इसकी वज़ा से मैं खुद भी फिंगर से ही करती हूँ अगर आपको कोई इश्यू है तो आप अच्छे से हैंड वाश कर ले उसके बाद कर ले यह बहुत जबर्दस फॉर्मूला है हमारी स्किन के लिए अगर यही फॉर्मूला अगर आप अपने हाथों पर यूज कर सकते हैं तो कर सकते हैं गाईस ये अच्छे से क्रेमी फॉर्म में हो गया है ये देखे गाइस ये मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है अपनी फिंगर की हेल्प से अब इसमें हम डालेंगे विटामिन ई, इवियोन कैपसॉल ये हमने एक ही ज़स्ट डालना है जादा नहीं डालना है इसकी मैंने आपको कॉलिटी बताई हुई है बहुत जबरदस्त है बेनिफिट है हमारे स्किन के लिए और हमारे फेस के लिए हमारे हेर्स के लिए बहुत जबरदस्त है इसकी वज़ा से मैं ये क्रीम में भी लोशन में भी ऑईल में भी हर एक चीज में आपको रेकेमेंट करती हूँ कि ये आ ते लिए बहुत जबर दस होगा, आपकी स्किन आसे बहुत था जाएगी और बहुत जल्दी बहुत कम दिनों में ही जल्दी आपको इसका असी का मिल जाएगा अब हमने क्या करना है सिंपल थरीके से हमने की अप STEVE ले लेना, इसे कट कर लेना यह यह मैंने इसे कट कर लिया गाई जब हम इसे क्या करेंगे इसका सारा ओईल अच्छे से निकाल लेंगे एक से जादा नहीं डालना है क्योंकि यह ओईली होता है वो क्रीम भी ओईली है तो फिर आपकी स्किन सूट ना करें तो फिर मैंने कुछ कह सकती वो आप अपने प्रिक् करेंगे ताकि इसका लेट ऑईल का आपम आप मिक्स करेंगे कैप्सुल के बाद हम इसे मिक्स करेंगे और और हम इसे क्रीम वाले जार में डाल लेंगे यह आपको जो बैतर लगे उसमें डाल लें क्रीम वाले में वैसे तो आजाएगा ओईल तो इतना जादा है नहीं कि जो हमारे क्रीम की इसमें नहीं आएगा तो हम इसमें क्या करेंगे सिंपल तरीके से इसे दुबारा डाल देंगे हमने इसे फ्रीज नहीं करना है फ्रीज में नहीं रखना है नॉर्मल डूम के टंपरेचर पर हमने रखना है यह हमने ऐसे ही क्रीम में डाल के इसे अच्छे से जैसे पहले थी वैसे ही इसकी शेप बना के डाल देंगे इसमें ये देखे मैंने अच्छे से इसमें डाल दी है पूरी ये फुल हो गई है और तो हमने इसमें कोई चीज आड़ नहीं की इसलिए एक्स्ट्रा तो कुछ भी नहीं था इसलिए ये खाली हो गया बाउल नाइट क्रीम कोई भी अप्लाय करते हैं वैसे ही करनी है आपने क्या करना है इसे पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाय कर लेना है ओवर नाइट इसे छोड़ देना है सुबह उटके फेस वाश कर लेना है इसका रिजल्ट आपको एक हफ़ते में ही गाइस मिल जागा बहुत जादा जबरदस्त है बेनिफिट अगर आपको यह पसंद आया मेरे तो आप अगर यह आपको मेरी क्रीम पसंद आई है रैमिटी अच्छी लगी वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट्स करना ना और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और गाइस इसे आप स्टोर करके रख सकते इसका कोई भी नुकसान नहीं है ओके गाइस बबाए